नमस्कार, आप सभी का स्वागत है YouTube channel Kumar finance पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे सीमेंट इंडस्ट्री की दिग्गज कंपनी अल्ट्राटेक लिमिटेड के बारे में। वैसे तो फंडामेंटल एनालिसिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप सभी को पता है, अगर across the India UltraTech cement limited के बिजनेस के बारे में बात किया जाए तो ये नंबर वन प्लेयर है और ये बहुत ही बड़े और ट्रस्टेड घराने से भी बिलोंग करती है, जिसका नाम आदित्य बिरला ग्रुप है। इस कंपनी का मेजर बिजनेस वैसे सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग और सेल्स का ही है, लेकिन कुछ सप्लीमेंट्री प्रोडक्ट भी इस कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग करना पिछले कुछ सालों से स्टार्ट किया है, जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में यूज किया जाता है और उसका प्रोडक्शन के साथ ही ये सप्लाई भी करती है। दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, फंडामेंटली ये कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है, बहुत बड़े घराने से बिलोंग करती है, इसलिए बहुत ज़्यादा फंडामेंटल देखने की तो ज़रूरत नहीं है। लेकिन इस वीडियो में हम इसके शेयर का टारगेट प्राइस आने वाले शॉर्ट टर्म हो या मीडियम टर्म हो उसको जानने की कोशिश करेंगे। आने वाले टाइम में इसका कैसा ग्रोथ रह सकता है उसके बारे में बात करेंगे। कौन से ऐसे कंपटीटर्स हैं जो इसको ज़्यादा चैलेंज दे रहे हैं उस पर एक नज़र डालेंगे। पास्ट में अपने पीएस के कंपैरिजन में इसका कैसा परफॉर्मेंस रहा है और आने वाले टाइम में इसको किस टाइप के चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं, ये पूरा डिटेल हम इस वीडियो में जाने हैं। उसके पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आप नए हैं इस चैनल पर या अब तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाले हर क्वालिटी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, करंट टाइम में Ultratech Cement लिमिटेड का फेस वैल्यू दस रुपया है। मार्केट कैप इसका एक लाख सतासी हज़ार तिरानवे करोड़ है, यानी लार्ज कैप से आती है। अर्निंग पर शेयर भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दो सौ पचास रुपया है, जबकि प्राइस टू बुक वैल्यू इसका चार रुपया है। इसके पी रेशियो को भी ठीक ठाक माना जा सकता है क्योंकि ये शेयर ना बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहा है और ना ही लोअर साइड में बहुत अट्रैक्टिव बना हुआ है। करंट टाइम में ये करीब 26 के आसपास चल रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी हो या रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड का परसेंटेज हो, लास्ट ईयर का जो इसने अपना परफॉर्मेंस दिया है इसको हम ठीक ठाक मान सकते हैं कंपेयर टू इसके पीयर्स, क्योंकि ये 15 परसेंट के आसपास बना हुआ है। पिछले पाँच सालों में इस शेयर के रिटर्न की बात करें तो आपको मात्र 54.28 परसेंट का रिटर्न दिया है। पिछला तीन साल अच्छा माना जा सकता है क्योंकि ये 66.10 परसेंट रहता है। पिछला एक साल काफ़ी ख़राब रहता है क्योंकि इस पीरियड में इसने 16 परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है, जबकि छः महीना से लेके एक महीना डेटा के अकॉर्डिंग भी कोई खास रिटर्न बनता हुआ नहीं दिख रहा है। ऑन एवरेज पिछले तीन सालों का डेटा हम देखें तो इसका आर ओ ई पंद्रह परसेंट के आसपास नजर आएगा, आर ओ सी करीब चौदह परसेंट के आसपास, return on asset seven point four two percent, net profit margin ठीक ठाक है क्योंकि ये thirteen point zero three percent है। सीमेंट इंडस्ट्री के जो भी मेजर प्लेयर्स हैं इंडिया में, अगर सबके परफॉर्मेंस को हम पिछले क्वार्टर्स के बेसिस पर देखें, सबसे अच्छा परफॉर्मेंस आपको जेके सीमेंट का नजर आएगा क्योंकि उसका quarterly sales variation positive side में 32.41 परसेंट रहता है। नंबर टू पोजीशन पर Ultratech Cement नजर आएगी क्योंकि इसका सेल्स ग्रोथ आपको 28.18 परसेंट देखने को मिलेगा। श्री सीमेंट नंबर थ्री पोजीशन पर आती है क्योंकि यहाँ पर आपको सेल्स ग्रोथ 21.46 परसेंट देखने को मिलेगा, जबकि अंबुजा हो या एसीसी हो इनका सेल्स ग्रोथ 15 परसेंट के आसपास है। लेकिन अगर क्वार्टरली प्रॉफिट वेरिएशन पर आप नज़र डालें तो ये पांचों ही कंपनी ने निगेटिव ट्रेंड दिखाया है और सबके क्वार्टरली प्रॉफिट ग्रोथ में थोड़ा सा आपको डाउनफॉल ही होता हुआ दिखेगा।
ये जो भी टॉप फाइव कंपनीज का यहाँ पर डेटा दिया गया है उसमें सबसे कम क्वार्टरली प्रॉफिट वेरिएशन में लॉस आपको अल्ट्राटेक का होता हुआ दिखेगा, क्योंकि इसका प्रॉफिट ग्रोथ सेवन परसेंट के आसपास डाउन हुआ है, जबकि श्री सीमेंट हो या एसीसी हो सबसे ज़्यादा ये नजर आएगा, क्योंकि यहाँ इनके प्रॉफिट ग्रोथ में 55 से लेके 60 परसेंट के आसपास डाउनफॉल आता हुआ दिखा है। यानी ओवरऑल इन पांचों मेजर प्लेयर्स के डेटा को एनालिसिस करके देखें, सेल्स ग्रोथ सबसे अच्छा आपको जेके लक्ष्मी का नजर आएगा, जबकि प्रॉफिट वेरिएशन के मामले में अल्ट्राटेक बेस्ट रहता है। अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड के परफॉर्मेंस अगर हम परसेंटेज वाइज देखें पिछले 10 सालों का कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ आपको लगातार ठीक ठाक बना हुआ दिखेगा, क्योंकि तीन साल ऑन एवरेज डेटा के अकॉर्डिंग सिंगल डिजिट में आठ परसेंट तो रहता है, लेकिन एक साल से लेकर दस साल के बीच में इसका सेल्स ग्रोथ लगातार डबल डिजिट में बना हुआ है और इस पीरियड में लोअर साइड में 11 परसेंट, जबकि एक साल के डेटा के अकॉर्डिंग जो लास्ट परफॉर्मेंस रहा है ये सबसे अच्छा चौदह परसेंट होता है। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ इसके सेल्स ग्रोथ के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छा नजर आएगा अगर पिछले एक साल के डेटा को आप यहाँ पर छोड़ देते हो, और ये लगातार सेल्स ग्रोथ को बीट करता हुआ नजर आएगा। पिछले तीन साल से लेकर दस साल के बीच में जो सबसे प्रॉफिट ग्रोथ इसका कम दिखता है वो बारह परसेंट रहता है, जबकि हायर साइड में ये पिछले तीन साल में चवालीस परसेंट तक जा पहुंचा है। स्टॉक प्राइस सी के मामले में हम यहाँ पर इसके परफॉर्मेंस को एवरेज या ख़राब मान सकते हैं, क्योंकि 10 साल में मात्र इसने 13 परसेंट का सी ए जी आर दिया है, पाँच साल में 9 परसेंट, तीन साल का जरूर अच्छा है क्योंकि ये उन्नीस परसेंट रहा है, लेकिन पिछले एक साल में एक बार फिर से इसने इस शेयर ने अपने इन्वेस्टर्स को निराश किया है और निगेटिव सोलह परसेंट का रिटर्न दिया है। बैलेंस शीट इस कंपनी का आपको अच्छा नजर आएगा, क्योंकि ये कंपनी ना सिर्फ लार्ज कैप से आती है, बहुत बड़े घराने से बिलोंग करती है, बल्कि निफ्टी फिफ्टी का भी हिस्सा है। रिजर्व्स इसका लगातार ग्रो करता हुआ दिखेगा और लेटेस्ट एनुअल रिपोर्ट मार्च 2022 के अकॉर्डिंग ये पचास हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ तक जा पहुंचा है, जबकि कंपनी के ऊपर कर्ज आपको सबसे ज़्यादा मार्च 2019 एनुअल रिपोर्ट के हिसाब से देखने को मिलेगा, जब इसका बोरोइंग पार्ट में आपको 25,337 करोड़ का कर्ज आता हुआ दिखेगा। लेकिन तब से इसके मैनेजमेंट ने लगातार वर्क किया है अपने कर्ज को कम करने के लिए और अगले तीन सालों में ये पच्चीस हज़ार करोड़ से घट के ग्यारह हज़ार दो सौ निन्यानवे करोड़ तक जा पहुंचा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इसके बैलेंस शीट की तरह ही स्ट्रॉन्ग ही नजर आएगा, क्योंकि प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग जरूर यहाँ पर एक डेढ़ परसेंट कम किया है पिछले कुछ क्वार्टर्स में, लेकिन अभी भी ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग अब बना हुआ है और ये करीब सिक्सटी परसेंट के आसपास है। एफ आई की होल्डिंग जरूर पिछले कुछ क्वार्टर्स में कम होता हुआ दिखेगा और ये सोलह साढ़े सोलह परसेंट से कम होकर तेरह परसेंट तक पहुंचा है। लेकिन खुशी की बात है डी आईज ने अपनी होल्डिंग इस पीरियड में बढ़ाया है और ये साढ़े चौदह परसेंट से बढ़ के अठारह दशमलव एक छः परसेंट तक जा चुका है, जबकि पब्लिक की होल्डिंग इस पीरियड में आपको थोड़ी सी कम होती हुई दिखेगी और ये eight point nine one percent से कम होकर eight point six two percent तक पहुंचा है।
शॉर्ट एनालिसिस में अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड का परफॉर्मेंस आपको काफ़ी खराब नजर आएगा, क्योंकि करंट टाइम में स्ट्रेंथ इसके पास मात्र पाँच है, वीकनेस जबकि सात नज़र आ रहा है, अपॉर्चुनिटी दो तो यहाँ पर दिख रहा है, लेकिन थ्रेट में भी एक चीज़ निकल कर आ रही है। अगर पिछले एक महीना का डेटा देखें किस तरीके से इसके शेयर में डिलीवरी होती हुई दिख रही है, यहाँ पर आप वॉल्यूम एनालिसिस पर नज़र डाल सकते हैं। ऑन एवरेज पिछले एक महीना से लेके टुडे डेटा तक लगातार आपको मिनिमम साइड में सैंतालीस परसेंट का डिलीवरी होता हुआ दिखेगा और हायर साइड में ये करीब चौवन परसेंट के आसपास पहुँचता हुआ दिखेगा। और शायद उनको ऐसा लग रहा है आने वाले शॉर्ट टर्म हो, मीडियम टर्म हो या लॉन्ग टर्म हो, अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड उनको एक अच्छा रिटर्न बनाकर दे सकता है। वास्तव में क्या अल्ट्राटेक सीमेंट के शेयर प्राइस में आने वाले टाइम अच्छा ग्रोथ होता हुआ दिखेगा? उसके लिए इसका टेक्निकल इंडिकेटर्स और कुछ अदर डेटा देख लेते हैं इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट के माध्यम से, और साथ ही हम देखेंगे एक्सपर्ट्स द्वारा इस शेयर को लेकर क्या टारगेट प्राइस दिया जा रहा है। दोस्तों, टेक्निकल एनालिसिस में अल्ट्राटेक का परफॉर्मेंस थोड़ा सा आपको निराश कर सकता है, क्योंकि मूविंग एवरेज से लेकर जो टेक्निकल इंडिकेटर्स दिए हुए हैं वन डे डेटा के अकॉर्डिंग जो एक्शन निकल कर आ रहा है, मैक्सिमम जगह आपको सेल्स या आपको स्ट्रॉन्ग सेल आता हुआ दिखेगा। वन वीक चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको बाई या स्ट्रॉन्ग बाई तो बनता हुआ दिखेगा, लेकिन मूविंग एवरेज में यहाँ पर न्यूट्रल का एक्शन दिखा रहा है, जबकि वन मंथ डेटा के अकॉर्डिंग मूविंग एवरेज इसका बाई का एक्शन दिखा रहा है। Momentum oscillator sell, trend oscillator strong buy और वोलेटिलिटी न्यूट्रल दिखा रहा है। यानी ओवरऑल पिछले एक दिन से लेके एक महीना का डेटा या चार्ट पैटर्न देखें, मूविंग एवरेज हो या मोमेंटम हो, आपको न्यूट्रल की तरफ जाता हुआ दिखेगा, क्योंकि कई पार्ट में आपको सेल या स्ट्रॉन्ग सेल बनता हुआ दिखेगा एक्शन में, जबकि कुछ पार्ट्स ऐसे आपको देखने को मिलेंगे जहां पर बाई या न्यूट्रल का एक्शन बनता हुआ दिखेगा। इसलिए अगर आप प्लान कर रहे हैं इस शेयर को लेकर ट्रेडिंग के बारे में, फिलहाल आपको पॉजिटिव साइड हो या निगेटिव साइड हो, अवॉइड करना चाहिए। इस कंपनी का जो इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट दिया हुआ है, इंट्रिंसिक वैल्यू और डिविडेंड रिटर्न्स रेड जोन में है। हालांकि ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट नहीं रह जाता अगर किसी कंपनी का मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा है, वो लार्ज कैप से आती है और स्पेशली अगर वो निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा है। R O E versus F D rates, entry point और नो रेड फ्लैग, ये तीनों ही ग्रीन जोन में नज़र आ रहा है। इसलिए ओवरऑल इसके इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट को कंसीडर करके चला जाए, मेरे अकॉर्डिंग ये अच्छा नज़र आ रहा है। इस कंपनी और शेयर को लेकर जो फोरकास्ट किया गया है आपको काफ़ी अट्रैक्टिव और अच्छा नज़र आएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा संख्या में एनालिस्ट ने अपना ओपिनियन शेयर किया है और उनका नंबर 42 है, जिसमें 86 परसेंट एनालिस्ट का मानना है चाहे इसका सेल्स हो, अर्निंग पर शेयर हो या शेयर प्राइस ग्रोथ हो, आने वाले एक साल में अच्छा रह सकता है। प्राइस फोरकास्ट जो इस शेयर को लेकर किया गया है, लोअर साइड में ये नौ साढ़े नौ परसेंट की गिरावट दिखा सकता है, मीडियम साइड में आपको 19 परसेंट का पॉजिटिव मोमेंटम दिखा सकता है, जबकि बेस्ट सिनेरियो में इसका शेयर प्राइस 40 परसेंट ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। इसके रेवेन्यू को लेकर जो फोरकास्ट यहाँ पर किया गया है, लोअर साइड में साढ़े सात परसेंट रह सकता है, जबकि हायर साइड में तैंतीस परसेंट तक ऊपर जा सकता है। अर्निंग पर शेयर को लेकर जो फोरकास्ट किया गया है ये थोड़ा सा निराशाजनक हो सकता है, क्योंकि लो से लेके मीडियम में केवल निगेटिव ट्रेंड दिखा रहा है और इसका अर्निंग पर शेयर इस पीरियड में गिरता हुआ दिख सकता है और इसमें 35 परसेंट का मैक्सिमम जबकि 18 परसेंट का मिनिमम गिरावट हो सकता है। और अगर सब कुछ अच्छा रहा, इसका अर्निंग पर शेयर में ग्रोथ साढ़े बारह परसेंट के आसपास होता हुआ दिख सकता है। अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड का कंपैरिजन इसके पीएस के साथ करके देखें और वैल्यूएशन पर नज़र डालें तो जो चार कंपनी का यहाँ पर डेटा दिया गया है, आपको अल्ट्राटेक का P ratio number two position hold करता हुआ दिखेगा, यानी इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से नंबर टू पोजीशन पर आएगा। जबकि ग्रासिम इंडस्ट्री लिमिटेड का पी रेशियो सबसे कम 15.73, जो कि जिसको हम अट्रैक्टिव मान सकते हैं। बाकी अंबुजा सीमेंट लिमिटेड हो या श्री सीमेंट लिमिटेड हो, अल्ट्राटेक के कंपेरिजन में पी रेशियो काफ़ी ज़्यादा है और ये 37 से लेकर 38, 39 तक बना हुआ है। इसलिए वैल्यूएशन वाइज हम अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड को बेस्ट मान सकते हैं, क्योंकि इसका मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा है। अक्रॉस द इंडिया इसके बहुत सारे प्लांट्स हैं, जहां से ये कंपनी रिटेलर से लेके इंडस्ट्री को सीमेंट सप्लाई करती है। दोस्तों फाइनली अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड के बिजनेस आउटलुक और शेयर प्राइस आउटलुक के बारे में बात किया जाए, आने वाले टाइम में एक ऐसा रह सकता है। जैसा कि आपने देखा इस कंपनी का लास्ट क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी अच्छा रहता है सेल्स ग्रोथ के मामले में, लेकिन प्रॉफिट ग्रोथ वहां पर डाउन जाता हुआ दिख रहा है, क्योंकि इनपुट कॉस्ट सीमेंट इंडस्ट्री से आने वाली मैक्सिमम कंपनीज का बढ़ गया है और अब तक ये पूरा इंडस्ट्री ही अपने कस्टमर और कंज्यूमर को उसको पास ऑन नहीं कर पाई है। हो सकता है आने वाले टाइम में इन्फ्लेशन का रेट थोड़ा सा कम होता हुआ दिखे, इनपुट कॉस्ट इन कंपनीज का कम हो जाए, फिर इनका प्रॉफिट मार्जिन एक बार फिर से वापस ट्रैक पर जाता हुआ दिख सकता है। कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जिस तरीके से इंडिया में चल रहा है और इंफ्रा डेवलपमेंट को लेकर जितना काम बाकी है उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो चाहे अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड हो या अंबुजा सीमेंट लिमिटेड हो, सेल्स आने वाले टाइम में आपको बढ़ता हुआ ही दिख सकता है। पीएस के कंपैरिजन में इस कंपनी का आपको पी रेशियो भी थोड़ा सा अच्छा नजर आएगा, इसलिए आने वाले टाइम में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये ठीक ठाक रिटर्न दे सकता है। लेकिन इन पॉजिटिव्स के अलावा इस कंपनी के पास आने वाले टाइम में चैलेंजेस भी हो सकते हैं, क्योंकि अंबानी ग्रुप जिस तरह से सीमेंट इंडस्ट्री में एंट्री करने के लिए बेताब नजर आ रहा है, हो सकता है अगर कुछ और बड़ी कंपनीज का एक्विजिशन वो कर लें। और फिलहाल जो अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड बहुत सारी छोटी कंपनी को डोमिनेट करते हुए अपना सेल्स हो या प्रॉफिट ग्रोथ हो बढ़ा रही है, आने वाले टाइम में वहां पर थोड़ा सा आपको डाउनफॉल होता हुआ दिख सकता है। इसके अलावा दूसरा निगेटिव पॉइंट इस कंपनी के लिए आने वाले टाइम में हो सकता है, अगर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में थोड़ी सी भी कमी आती हुई दिखे या रियल एस्टेट थोड़ा सा कमजोर पड़ता हुआ दिखे, फिर इसके सेल्स में ग्रोथ की जगह डी ग्रोथ आता हुआ दिख सकता है। तो दोस्तों ये रहा कुछ पॉजिटिव और निगेटिव पार्ट जो आने वाले टाइम में अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड के लिए हो सकता है। इसलिए मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करूंगा इस शेयर को अपने रडार पर रख सकते हैं, वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं।
लेकिन अगर आपको बाई के बारे में कॉल लेना है तो एक दो क्वार्टर का इंतजार जरूर करना चाहिए, क्योंकि भले ही एनालिस्ट हो या एक्सपर्ट हो इस शेयर को लेकर टारगेट प्राइस बहुत बड़ा तो दे रहे हैं, लेकिन जब तक क्वार्टरली रिजल्ट में प्रॉफिट का रिफ्लेक्शन नजर ना आए तब तक अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने से बचना चाहिए। भले ही ये कंपनी लार्ज कैप से आती है और बहुत ही ट्रस्टेड घराने से बिलोंग करती है, बावजूद इसके मैं सजेस्ट करूंगा ये एक ऐसा इंडस्ट्री है जो कम्प्लीटली अनऑर्गेनाइज कंस्ट्रक्शन सेक्टर पे डिपेंड करती है और वहाँ पर एक छोटा सा डाउनफॉल भी सीमेंट इंडस्ट्री से आने वाले किसी भी कंपनी के सेल्स हो, प्रॉफिट हो, निगेटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। बाकी आप क्या सोचते हैं इस कंपनी और शेयर के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करें, साथ ही अपने सर्किल में उनके साथ जरूर शेयर करें जो अल्ट्राटेक सीमेंट लिमिटेड जैसे कंपनीज के शेयर में इंटरेस्टेड हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।